Hello and welcome my dear student, SSC Adda247 पे आपका स्वागत है। और शुरुआत करते हैं आज के आ, इस सेशन की, जिस सेशन में हम लोग क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। आज संडे हो गया और सबसे पहले तो क्षमा करिएगा यार कि मैं थोड़ा सा लेट आया आपके सामने। उसका भी रीजन था कि यार आज संडे है यार, मतलब समझ रहे हो ना, और संडे को तो थोड़ा एक्सक्यूज दे देना चाहिए तुम लोगों को ना, थोड़ा सा वो आ, लाइएगा। तो भैया आप सभी लोग को गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। थोड़ा सा माइक को लगा लें, ठीक है, थोड़ा माइक को लगा लें। और तुम लोग के चक्कर में आते आते ना मेरा जैकेट भीग गया। यहाँ दिल्ली में बारिश हो रही है, शायद तुम लोग को ना पता हो तो मैं बता दूं कि दिल्ली में बारिश हो रही है। उस बारिश की वजह से हर रेड लाइट जाम मिला, हर रेड लाइट जाम मिला, तो मेरा जैकेट भीग गया। अब मुझे ठंडा लग रहा है, दो अपना रजाई जैकेट कंबल। अब अब बताओ अब क्या व्यवस्था है। चलिए तो पहले क्वेश्चन की तरफ जाएंगे और देखेंगे कि पहला क्वेश्चन क्या है, ठीक है ना, पहला क्वेश्चन क्या है। और मैं आज के क्वेश्चन का कहीं रिटर्न गारंटी देने को तैयार हूं, गड़बड़ाओगे तुम लोग। और आज जो मेरे MTS, GD, CHSL, CGL सभी के लिए आज तारीख तुम लोग याद रखना 29 तारीख, दिन याद रखना रविवार, और देख लेना कि आज के 150-200 क्वेश्चन में तुम क्या कर सकते हो, ठीक है, तुम क्या कर सकते हो। शुरुआत करें सेशन की, सब लोग लाइक वाइक करोगे ना। अच्छा सुनो ना, बहुत लोग आएंगे ये कहने के लिए कि आ, सर वो क्या कहते हैं, आ, क्या तो कुछ कहने के लिए आएंगे, हाँ रिकॉर्डेड है, रिकॉर्डेड है। तो उनको तुम लोग एक जिम्मेदारी उठाना, कहना चल निकल इधर से, ठीक है ना। वो आएंगे कहने के लिए, उनको बस तुम लोग बोल देना कि चल निकल इधर से, ठीक है ना। एक तो ससुरा संडे के दिन आओ, अब तुम लोग के भरोसे के लिए कि भैया कल ही मैंने बोला था कि आज तो ये लेक्चर चलेगा ही चलेगा, ठीक है ना, चलेगा ही चलेगा। तो शुरुआत करें, शुरुआत करें। पहला क्वेश्चन लाने जा रहे हैं। SSC adda यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और एक लोग बोल रहे हैं सर आपका टी शर्ट बड़ा ढीला ढाला है। हाँ मुझे आज ऐसा पहनने का मन किया, कुछ मिला ही नहीं मुझे तो मैंने पहन लिया, क्योंकि मैं जो कपड़ा पहन करके आ रहा था वो क्या हो गया था, वो ठंडा हो गया था, मतलब ठंडा बेचारा गीला हो गया था, ठीक है ना। जो मैं कपड़ा पहन के आ रहा था वो गीला हो गया था, ठीक है। तो चलो शुरुआत करते हैं आज के सेशन का और देखते हैं कि सेशन में क्या मिलेगा, कैसा मिलेगा, किस तरीके की चीजें रहेंगी। अरे कोई टी शर्ट जैकेट कुछ लेते आओ यार, ठंडी लग रही है यार। हाँ हो गए तो हो गए। पहला क्वेश्चन, ठीक है, पहला क्वेश्चन आपके, पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान कहां पे है बताइएगा। पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान कहां पे है ये आपको बताना है। लल्ला बस हम कुछ अपने लिए टी शर्ट जुगाड़ कर, जुगाड़ कर ले, ठीक है ना। तो इसका राइट राइट आंसर है आपके आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं, अमौसी हवाई अड्डा कहां स्थित है बताइएगा। अमौसी हवाई अड्डा कहां पर स्थित है, सोच समझ के बताना। अभी शुरुआत है ना, अभी शुरुआत है ना, मैं देखता हूं। तो सर अमौसी हवाई अड्डा लखनऊ में स्थित है, ठीक है, हवाई अड्डा लखनऊ में। अगला, निम्नलिखित में से कौन वीरता पुरस्कार नहीं है? महावीर चक्र, शौर्य चक्र, पद्म चक्र या अशोक चक्र? कौन सा ऐसा है जो वीरता पुरस्कार नहीं है? लेते आओ मिल जाएगा, ठीक है ना, लेते आओ मिल जाएगा। वीरता पुरस्कार नहीं है, सोच समझ के आंसर करो, कौन सा इसमें से वीरता पुरस्कार नहीं है। बिल्कुल हाँ, नहीं इससे काम हो जाएगा, ठीक है, इससे काम हो जाएगा। अब बताओ, अब ठीक है, अब थोड़ी ठंडी नहीं लगेगी। इसमें से कौन सा वीरता पुरस्कार नहीं है? तो लल्ला इसमें से वीरता पुरस्कार आपके पद्मश्री नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में जौनपुर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? याद रखना ये जो जौनपुर है ना लल्ला, इसको बसाने वाला कौन था? तो सर इसको बसाने वाला था फिरोज शाह तुगलक। अपने बड़े भाई जौना खां की याद में बसाया था। आज छुट्टी का दिन, स्पेशल दिन, और आज का लेक्चर धुआंधार। मैंने कहा था कि आज के क्वेश्चंस देख करके तुमको मजा आ जाएगा जब तुम लगातार प्रैक्टिस करोगे। काजू वैली वेटलैंड पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? चाहे आप कोई भी चाहे आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, जीडी, सीएचएसएल, सीजीएल, एमपीपीएससी, कुछ भी कर रहे हो, आज का सेशन सभी स्टूडेंट के लिए इंपॉर्टेंट बनने वाला है। काजू वैली ये आपके पड़ता है तमिलनाडु में, ठीक है ना, तमिलनाडु में पड़ता है। क्वेश्चंस ज्यादा हैं इसलिए धड़ल्ले से आंसर करो। दिए गए स्टेडियम में से किसे विवेकानंद युवा भारती क्रीड़ांगन के नाम से भी जाना जाता है? क्रीड़ांगन, ठीक है ना, क्रीड़ांगन, बिल्कुल। किसके नाम से जाना, जाना जाता है ये आपको बताना है। सोच समझ के आंसर करो लल्ला, किसके नाम से जाना जाता है? तो आप कहोगे कि सर ये आप आपके Kanchenjunga stadium, Salt Lake, Mohun Bagan या फिर ईडन गार्डन, ठीक है, या फिर ईडन गार्डन। तो राइट आंसर आपके बनेगा साल्ट लेक स्टेडियम। और ये है आपके जिसको हम जानते हैं, ये भारत के बड़े स्टेडियम में से है, वेस्ट बंगाल में पड़ता है। अटल बिहारी वाजपेयी पुस्तक के लेखक कौन है? बताओ जरा, अटल बिहारी वाजपेयी पुस्तक के लेखक कौन है? सोच समझ के बताइएगा, अटल बिहारी वाजपेयी पुस्तक के लेखक कौन है, ठीक है ना। तो सर अटल बिहारी पास पुस्तक के लेखक हैं सागरिका घोष जी, सागरिका घोष जी। अगला, रामगढ़ विषधारी वन्य जीव अभ्यारण्य मैं लिख करके दे दूं, कुछ दिनों बाद जब तुम्हारा एग्जाम होगा तो तुम्हें क्या मिलेगा कि ये देखने को मिलेगा कि तुम किस तरीके से इन चीजों को हैंडल करोगे। और रामगढ़ विषधारी आपके पड़ता है राजस्थान में, ठीक है ना। और आज जो जो क्वेश्चंस तुम्हारे आंख के सामने आ रहे हैं उनके पीछे एक पर्टिकुलर काजेज हैं। उमिंगला दर्रा भारत में कहां स्थित है? उमिंगला दर्रा भारत में क्या हुआ जितेंद्र सर?
स्टूडियो उस साइड है, उस साइड है। हाँ बताइए भैया, उमिंगला दर्रा भारत में कहाँ स्थित है? उमिंगला दर्रा लद्दाख में स्थित है, ठीक है, लद्दाख में, ठीक है ना। ये इतना हरा, इसको इसको ब्लॉक करो, रुको, इसको ब्लॉक करो। एक आ गया लिखने के लिए, रिकॉर्डेड क्लास चल रहा है। तुम लोग को हम क्या सिखाए थे, जब कोई आएगा ये बोलने के लिए कि रिकॉर्डेड क्लास चल रहा है तो तुम लोग को क्या बोलना है? चल निकल, बोलो उसको चल निकल। सब लोग कमेंट करो सी एन। एक है सोनी मिश्रा, उन्होंने लिखा रिकॉर्डेड क्लास, तो भैया चलो उसको बोलो चल निकल, ठीक है ना। क्योंकि आज मैं इस मूड, एक तो ससुरा अपनी छुट्टी कुर्बान करो, एक तो मतलब दिन रात एक करो, और फिर आके बोल दें रिकॉर्डेड क्लास चल रहा है, अब्बा की खेती है। लिखो सब लोग सी एन, उसको निकालो यहां से, ठीक है ना। अगला पॉइंट, मुल्ला पेरियार बांध भारत के किस राज्य में स्थित है? भीगते भीगते यहां आदमी निकल के आ गया कि पढ़ा दे, लेकिन नहीं। हाँ बताओ, मुल्ला पेरियार बांध भारत के किस राज्य में? केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश या फिर कर्नाटका? याद रखना मुल्ला पेरियार ये आपके पड़ता है केरल में, ठीक है ना, केरल में। और नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा हैं इसलिए घर। अच्छा एक स्टूडेंट है कह रहे हैं सर the ten minute show लाओ, क्या वास्तव में द टेन मिनट शो की जरूरत है अभी? बताइएगा। बरौनी थर्मल पावर प्लांट किस राज्य में है? आंध्र प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़ या फिर दिल्ली? सर बरौनी पड़ता है आपके बिहार में, ठीक है ना। हालांकि ये उत्तर प्रदेश के बॉर्डर और बिहार के बॉर्डर का एरिया है बरौनी। अगला, केंद्रीय कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री कौन है बताइएगा। Who is the union minister of skill development and entrepreneurship, बताइएगा। नितिन गडकरी जी, नहीं सर ये तो हो ही नहीं सकते। उसके बाद जगत प्रसाद नड्डा, नहीं सर जेपी नड्डा तो भाजपा के अध्यक्ष हैं। धर्मेंद्र प्रधान, नहीं सर ये तो अपने केंद्रीय शिक्षा मंत्री हैं, ये केंद्रीय सड़क परिवहन मंत्री हैं। तो बचे कौन? रविशंकर प्रसाद जी। धर्मेंद्र प्रधान जी ने केंद्रीय कौशल और उद्यमिता मंत्री ये हैं, ये तो धर्मेंद्र प्रधान जी अपने शिक्षा मंत्री हैं। ये गलत है, गलत है, गलत है, ठीक है ना, ये गलत है, ये बात याद रखना। जेपी नड्डा नहीं, जयप्रकाश नड्डा, जेपी नड्डा इसमें भाजपा के अध्यक्ष हैं, ठीक है। चलिएगा अगला, धर्मेंद्र प्रधान नहीं है उद्यमिता मंत्री, ठीक है ना। अच्छा ये तो ओल्ड वाला है, बिल्कुल सही है, सही है भैया, ये तो ओल्ड वाला है भाई, मुझे क्षमा कर देना, वो सही है। धर्मेंद्र प्रधान जी केंद्रीय आपके मंत्री भी हैं और ये भी हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, इस पे मैं बात कर लूंगा, इसके लिए परेशान मत होना। मैं इस क्वेश्चन को अभी नल एंड वाइड कर देता हूं क्योंकि कंफ्यूजन भरा हो गया और कोई भी गलत या कंफ्यूजन भरा आंसर नहीं दिया जा सकता। अगला देखते हैं, रीगा किस देश की राजधानी है? नामीबिया, कुवैत, लातविया या फिर मैसेडोनिया? बताइएगा। नामीबिया, मैं इसके बारे में कल बताऊंगा। आगे बढ़ो, अगले क्वेश्चन का आंसर करो। सर इसका आंसर है लातविया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस समुद्री बंदरगाह को दीनदयाल पोर्ट ट्रस्ट के नाम से भी जाना जाता है? मर्मा गोवा को, न्यू मैंगलोर को, कांडला को या फिर कोची को? सोच समझ के आंसर करिएगा। सर इसका एकदम राइट आंसर बनेगा कांडला। अगला क्वेश्चन, ये है डाम्बोलिम हवाई अड्डा भारत के किस राज्य में स्थित है? डाम्बोलिम हवाई अड्डा भारत के किस राज्य में स्थित है? वहीं पे रख करके उसको वहां पे हटा दो। हाँ हाँ ठीक है, जाओ, हो गया। तो डाम्बोलिम स्थित है आपके गोवा में। अभी गोवा का जो हवाई अड्डा है उसको हम लोग मोपा नाम से भी जानेंगे, जो मनोहर पारिकर जी को समर्पित किया गया है। अगला क्वेश्चन आपके यहाँ पे है, ठीक है ना, कि सो <laughs> नहीं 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 भैया, चलो पढ़ते रहो। विश्व सीमा शुल्क संगठन का मुख्यालय कहाँ पे है? एक्चुअली मैं तुम लोग को बताऊं कि आज मैं थोड़े से अपने स्टूडियो से अलग हट करके लेक्चर ले रहा हूं, तो ना मुझे बहुत ज्यादा जगह नहीं मिल रहा है। थोड़ी ही दूरी में हमको इतने दूर आओ और फिर इतना पीछे चले जाओ। जब मैं अपने डेली एसएससी वाले स्टूडियो में रहता हूं तो एक अलग माहौल रहता है, यहाँ का एक अलग है। और राइट आंसर है ब्रुसेल्स, बेल्जियम। ठीक है, अगला क्वेश्चन, तोरग्या महोत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? आज के करीब डेढ़ सौ दो सौ प्रश्न हैं, उन सारे प्रश्नों को बहुत ध्यान से आंसर करो। मैं लिख करके देता हूं कि mts के पेपर के लिए ये इंपॉर्टेंट बनेंगे, चाहे आप जीडी दे दो, सीएचएसएल दे दो, सीजीएल दे दो। अगला, एलन बॉर्डर मेडल किस देश के सबसे प्रतिष्ठित व्यक्ति क्रिकेट पुरस्कारों में से एक है? एलन बॉर्डर क्रिकेटर कहां के थे? देखो इतना तो मैं कह दे रहा हूं ना न्यूजीलैंड होगा ना साउथ अफ्रीका होगा, फिफ्टी फिफ्टी करा दिए केबीसी का। अब खेल के देख लो लल्ला कि कहां का होगा, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया। अच्छा एक बेईमानी तुम लोग देखोगे, कितने स्टूडेंट लाइव हैं और लाइक की संख्या उसके तीन गुने से भी कम चल रही है। तो भाई थोड़ा अच्छे से लाइक तो कर दो। इसका राइट आंसर बनेगा ऑस्ट्रेलिया। एलन बॉर्डर ऑस्ट्रेलिया के बहुत ही दिग्गज बल्लेबाजों में से एक हैं। अगला, काशू ब्रह्मानंद रेड्डी राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? अगर इधर उत्तर भारत का एक आग दिया रहता तो उसको तो ऑप्शन से हटा देते, लेकिन यहां तो चारों के चारों लगभग दक्षिण भारत की तरफ ही मूव कर रहे हैं। अब क्या आंसर करोगे सर? तेलंगाना, ठीक है ना, काशू रेड्डी तेलंगाना। अगला, डीआईसीजीसी का मुख्यालय कहां है? डीआईसीजीसी का कई लोग को तो फुल फॉर्म नहीं पता होगा। क्यों नहीं पता होगा? क्योंकि वो सुबह के करंट अफेयर में नहीं आ रहे या खुद से नहीं पढ़े। कोई जरूरी नहीं है कि मैं ही पढ़ाऊं तो पढ़ूं, वो खुद से भी इसका ध्यान नहीं दिए। ये है आपके मुंबई में। अगला, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी का मुख्यालय कहां है? आजकल यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी तो बहुत चर्चाओं में है ना, बताना पेरिस, लंदन, रोम या जेनेवा, कहां पे है इसका मुख्यालय? सर इसका मुख्यालय पड़ता है पेरिस में। नेक्स्ट, आपके आई लीग निम्नलिखित में से किस सब खेल से संबंधित है? जैसे एक आपके होता है आईपीएल क्रिकेट से हो गया, या आपके यूरो कप, ठीक है ना, फीफा फुटबॉल से हो गया। उसी तरीके से क्वेश्चन आपका बन रहा है कि आई लीग निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? दोस्त याद रखना फुटबॉल से भी से ही आपके आई लीग संबंधित है। नेक्स्ट पे जाएंगे, महाकालेश्वर मंदिर किस नदी के तट पर है? महाकालेश्वर मंदिर ये कहां पे है सर? ये मध्य प्रदेश में है। मध्य प्रदेश में पर्टिकुलर इसके लोग, अभी यहाँ पे महा महाकालेश्वर कॉरिडोर, महाकाल कॉरिडोर का भी उद्घाटन किया गया है।
और ये मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थित है। उज्जैन का प्राचीन नाम अवंती है, जो कहां बचा बसा है सर? सिप्रा नदी के किनारे बसा है, छिप्रा या फिर सिप्रा, ठीक है ना। लिया महापैक, धीमाल म्यूजिक, बहुत बढ़िया धमाल म्यूजिक साहब। अगला, बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल क्या है बताना। मैं एक बात का आपको भरोसा दिलाना चाहूंगा, अगर यहां से कुछ दिन तक लगातार हमारे साथ मेहनत कर लिए तो mts एग्जाम इस बार आपका क्वालिफाई करवा के रहूंगा, ये मेरा आपसे वचन है। gs का रोल बहुत ज्यादा बढ़ गया है ना, तो मैं इसको तो करके ही रहूंगा, करवा के ही रहूंगा। अच्छा, भारत में जो प्रो कबड्डी लीग होता है, प्रो कबड्डी लीग, इस बार प्रो कबड्डी लीग का विजेता कौन है बताइएगा। प्रो कबड्डी लीग 2022-23 का विजेता कौन है? अब याद आ रहा है सर, प्रो कबड्डी लीग का विजेता अभिषेक बच्चन की टीम है। अरे सर, अभिषेक बच्चन की टीम मतलब Jaipur Pink Panthers, Jaipur Pink Panthers है प्रो कबड्डी लीग 2022-23 की विजेता। अगला क्वेश्चन लल्ला, मार्लिन पुरस्कार के क्षेत्र में दिया जाता है? सच सच बता दो, ये बन रहा है नहीं ना, लेकिन मैं तुम्हें बता दूं ये तुम्हारे mts 2016-17 के पेपर का क्वेश्चन है। मार्लिन पुरस्कार याद रखना, मार्लिन पुरस्कार दिया जाता है जादूगरी के क्षेत्र में। जो बहुत बड़े-बड़े जादूगर होते हैं वर्ल्ड लेवल के, उन्हें दिया जाता है मार्लिन पुरस्कार। सच सच बताओ, पहली बार नहीं पता चल रहा है? मैंने कहा था ना आज का सेशन महत्वपूर्ण होगा। जन स्मॉल फाइनेंस बैंक का मुख्यालय कहां है? सर हम लोग एग्जाम में पढ़ के जाएंगे भारतीय स्टेट बैंक, हम लोग पढ़ के जाएंगे ICICI, HDFC, Axis bank का बड़ौदा, पंजाब नेशनल बैंक। धीरे से पूछ देगा जनता से रिलेटेड एक क्वेश्चन और हम टाई टाई फिक्स हो जाएंगे। लल्ला राइट आंसर बनेगा बेंगलुरु। अगला देखिएगा, गोटीपुआ किस राज्य का लोक नृत्य है? मैं कहीं पे लिख करके व्हाइट पेपर पे साइन करके देने को तैयार हूं कि इस बार तुम लोग के mts के पेपर में 25 क्वेश्चन में कम से कम दो क्वेश्चन लल्ला आर्ट एंड कल्चर का रहेगा। उसमें भी अगर मैं बता दूं तो एक क्वेश्चन मेला का रहेगा और एक क्वेश्चन नृत्य वगैरह या फिर वाद्य यंत्र का रहेगा, नृत्य या फिर वाद्य यंत्र का रहेगा। मैंने पिछले 10 दिन में कम से कम 10 बार, ईमानदार आप तैयारी कर रहे हो, आप शायद न देख रहे हो, लेकिन मैं 10 बार इसको देख चुका हूं कि कैसा पैटर्न है। वैश्विक पर्यावरण आउटलुक किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? अच्छा एक बात बताओ, क्वेश्चंस का लेवल कैसा लग रहा है? हो सकता है लल्ला कुछ लोग के लिए टफ हो, लेकिन बेटा सच्चाई से मेरे भाई मेरे दोस्त, सच्चाई से रूबरू कराना भी तो मेरा काम है। आखिर आपके गुरु और दोस्त पद पे बैठा हुआ हूं। और इसका राइट आंसर बनेगा यूनाइटेड नेशन इन्वायरमेंट प्रोग्राम। ये आपका इन्वायरमेंट है, ये आपका इन्वायरमेंट है, ये आपका इन्वायरमेंट है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन पे आते हैं, निम्न में से कौन सा हवाई अड्डा मध्य प्रदेश में मौजूद है?
बताओ कौन सा है? सर मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल है। भोपाल की स्थापना राजा भोज ने की थी। राजा भोज एयरपोर्ट ये मध्य प्रदेश में स्थित है। इंदिरा गांधी वाला कहां पे है सर? ये तो सर अभी दिल्ली में है ना, टर्मिनल वन, टर्मिनल टू, टर्मिनल थ्री, इसके तीन तीन टर्मिनल पड़ते हैं, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपके लिए यहां पे आ गया, कंट्रोवर्शियल योर्स के लेखक कौन है? ये ऐसी कोई किताब नहीं है जो अपने परिचय का मोहताज हो, ये बहुत शानदार किताब है कंट्रोवर्शियल योर्स। बताइएगा, कंट्रोवर्सी किंग शोएब अख्तर ने लिखा है। कंट्रोवर्सी मतलब होता है मेरे भाई विवाद। कंट्रोवर्शियल योर्स शोएब अख्तर की किताब है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, अम, अमौसी तो सभी को पता है सर, लखनऊ में ये क्वेश्चन हो चुका है, इसलिए इसको हटाइए। निम्न में से कौन सा वीरता पुरस्कार नहीं है? अरे यार ये दोबारा आने लगा है क्या? हाँ अब ठीक है। केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है बताओ? केरल के वर्तमान, देखो कुछ ऑप्शन इंग्लिश में, घबराना मत, मैं इनको हिंदी में भी कर दूंगा। सर केरल के वर्तमान है पिनरई विजयन, पिनरई विजयन। अगला आ जाओ, उपन्यास द इमॉर्टल्स ऑफ मेलुहा के लेखक कौन है? देखो ये नाम है, ये हिंदी में रहे लल्ला चाहे इंग्लिश में आएंगे ऐसे ही, ठीक है ना। तो बताइएगा इसका क्या है। अब की बार mts सीट कंफर्म। हाँ यार तुम विश्वास कर लो सिर्फ अपने पे ना, नब्बे दिन मेरे साथ सिर्फ लग जाओ ना, मैं लिख करके देता हूं इस बार तुम mts में सेलेक्टेड रहोगे। और इसका राइट आंसर है अमीश त्रिपाठी। अगला क्वेश्चन देखो, सांची में बौद्ध स्मारक किस राज्य में स्थित है? सांची का बौद्ध स्मारक किस राज्य में स्थित है? सर सांची, सांची का मतलब सर मध्य प्रदेश, भोपाल से करीब करीब लल्ला साठ से सत्तर किलोमीटर दूर सांची पड़ता है और वहीं पे बौद्ध स्मारक है। आप देख जाइए ना, सांची का बौद्ध स्तूप बहुत फेमस है, ठीक है ना। अगले क्वेश्चन पे आ जाओ, वेदांत झारसुगुड़ा। अच्छा एक बात बताओ, इंग्लिश का भी पेपर देना है ना आज ना यार, आप जान ही रहो छुट्टी का दिन था, मैं दोपहर में बैठ के करा, इंग्लिश में कुछ क्वेश्चंस के ट्रांसलेशन नहीं कर पाया, उसके लिए क्षमा कर देना, ठीक है। हाँ बताओ कि वेदांत झारसुगुड़ा पावर स्टेशन किस राज्य में है? सर उड़ीसा में है झारसुगुड़ा। ये प्लेस जो उड़ीसा के हमारे स्टूडेंट होंगे भगवान जगन्नाथ को मानते ही होंगे और पूरा भारत भगवान जगन्नाथ को मानता है, उनको अच्छे से पता होगा झारसुगुड़ा कहाँ है, ठीक है। वैसे मेरे चाचा यहीं रहते हैं झारसुगुड़ा। अगला देखते हैं, लक्ष्मण झूला एक निलंबन, निलंबन मतलब सस्पेंशन पुल है, सस्पेंशन पुल है जो गंगा नदी के पार किस राज्य में स्थित है, ठीक है ना। लोकेटेड इन विच, जो गंगा नदी पर है, अक्रॉस द रिवर गंगा, जो गंगा नदी पर है, ऐसे कर लो, जो गंगा नदी पर है किस, सर इसका राइट आंसर बनेगा उत्तराखंड, ठीक है ना, लक्ष्मण झूला उत्तराखंड। अब एक रिक्वेस्ट करूं, खुद तुम लोग कहोगे यस सर अन्याय तो हो रहा है, अपने आप से देखो लाइव कितने लोग हो और लाइक कितना है। दोस्त आज के भी दिन ना सिर्फ एक मोटिवेशन, एक भी दिन आजकल गैप नहीं हो रहा है जब मैं ऑफिस नहीं आ रहा हूं, तो आपका इतना सा तो सपोर्ट चाहिए ना, ठीक है ना।
बिल्कुल कि भैया इसको लाइक वाइक करते रहो, ठीक है ना। और निर्मला सीतारमन एक भारतीय राजनीतिज्ञ हैं जो भारत के वित्त और कारपोरेट मामलों के वर्तमान मंत्री के रूप में कार्यरत हैं। निर्मला सीतारमन, अभी देखो बजट वजट की बात आएगी और जिस दिन बजट आ गया उस दिन फिर से चर्चा में आ जाएंगी निर्मला सीतारमन। अब वो दिन दूर नहीं कि आपके सामने मैं बजट की एक पूरी की पूरी क्लास लेकर के पढ़ाऊंगा। और इसका राइट आंसर है राज्यसभा सांसद हैं कर्नाटक से, राज्यसभा सांसद हैं कर्नाटक से। अगला देखिएगा, बुलंद दरवाजा दुनिया का सबसे ऊंचा प्रवेश द्वार है। हाँ सर है। यह ऐतिहासिक स्थान किस राज्य में स्थित है? सोच समझ के बताइएगा, यह ऐतिहासिक स्थान किस राज्य में स्थित है? सर यह ऐतिहासिक स्थान उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में कहां स्थित है सर? फतेहपुर सीकरी, ठीक है ना। उत्तर प्रदेश में कहां स्थित है? फतेहपुर सीकरी में है। बना क्यों था? एक सेकेंड, अगले क्वेश्चन का आंसर करो। यहां क्लास का गेट खुला हुआ है, ठीक है, हाँ बोलो। वो एक्चुअली कुछ लोग आपस में हंसी मजाक कर रहे थे तो उन्हें नहीं पता था कि आ, क्लास की गेट खुली हुई है। तो भाई मानव स्वभाव है, थोड़ा हंसी मजाक चलता है। आप लोग आंसर पे करिए। कुशोक बकुला रिम्पोची हवाई अड्डा किस स्थान पे है? सर लेह में है, लेह में है लल्ला, ठीक है ना, बिल्कुल। अगला क्वेश्चन, मर्डेका कप किस खेल से संबंधित है? एक बात याद रखना, अवसर जीवन में बार बार नहीं आता है। मैं तुमसे बार बार कह रहा हूं, आज की डेट से 90 दिन तक फॉर्म भर के तैयारी कर लो, चाहे वो mts हो चाहे आईबी हो। आज लेक्चर के लास्ट में मैं तुम्हें एक और बड़ी वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं जो आई हुई है मात्र 10वीं पास के आधार पे। मैं mts की बात नहीं कर रहा, एक और है जो आई हुई है, शायद कुछ लोग को पता हो कुछ को नहीं। डिटेल बताऊंगा, ध्यान से सुन के जाना कि देखो अवसर बार बार दरवाजा खटखटा रही है। मैं तो अपने शब्दों में कहूं कि अवसर है कि माथे पे तिलक लगाने जा रही है और आप हैं कि मुंह धुलने पे उतारू हैं कि नहीं नहीं, ये हेरा फेरी में अक्षय कुमार जी का डायलॉग नहीं था कि पैसा है लक्ष्मी है कि माथे पे तिलक लगाना चाह रही हैं, आप हैं कि ठंडा पानी गर्म पानी लेके छपा छप छपा छप मुंह पे मारे जा रहे हैं, दस साले को ये नहीं ये नहीं ये नहीं, ठीक है ना। चलो बताओ, विश्व शतरंज संघ, सर विश्व शतरंज संघ का लुशाने स्विट्जरलैंड में हेडक्वार्टर है। क्वेश्चन अच्छे अच्छे हैं ना, सच सच बताओ क्वेश्चन में मजा आ रहा है कि नहीं? अगला प्रश्न देखिएगा, अली ए लिंगांग कृषि से जुड़ा एक बसंत त्योहार है, यह किस राज्य में मनाया जाता है? जितने लोग उपस्थित हो, जितने लोग मुझको देख रहे हो, सुन रहे हो, अभी सुनोगे, बाद में रिकॉर्डेड के फॉर्म में सुनोगे, इसका आंसर तुक्का मत मारना, दिल पे हाथ रख के बताओ, पता है नहीं पता है ना? और यह आपके पेपर का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है। असम में मनाया जाता है लल्ला, असम में मनाया जाता है। अगला आइएगा 2022। अच्छा आईसीसी से एक बात याद आया, आईसीसी अवार्ड्स की घोषणा कर दी गई है।
कल मैं इसके ऊपर एक द टेन मिनट शो ले लूं, the ten minute show ICC awards के ऊपर, बताइए किसको क्या अवार्ड मिला, ठीक है ना, किसको क्या अवार्ड मिला, इसके ऊपर एक द टेन मिनट शो ले लूंगा आप लोगों का, ठीक है ना। एक द टेन मिनट, जो लोग द टेन मिनट शो को जानते होंगे उन्हें उसकी वैल्यू भी पता होगी, और इसका आंसर है एंटीगुआ बारबुडा, ठीक है ना। अगला 2022 आईसीसी अंडर। अगला, कक्षा एक से सात तक के लिए ओपन एयर क्लासरूम प्रोग्राम परय शिक्षालय किस राज्य द्वारा शुरू किया गया है? बताइएगा, परय शिक्षालय किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया है? आप कहोगे सर परय शिक्षालय वेस्ट बंगाल। कोविड के दौरान हुए बच्चों की शिक्षा में हानि के लिए परय शिक्षालय। जिन मेरे स्टूडेंट्स, जिन मेरे भाई को ये लग रहा हो कि आशुतोष सर आप तेज पढ़ा रहे हो, लल्ला आज मैंने पहले ही कहा था कि डेढ़ सौ क्वेश्चन है और बड़े ही अच्छे तरीके से सभी को हैंडल करना है। बताओ तो जरा वीएसएससी, ये क्वेश्चन आज मैंने सुबह पढ़ाया है, करंट अफेयर जब चल रहा था तो पता नहीं कैसे इस क्वेश्चन का कुछ जिक्र हुआ था आज सुबह, अब मुझे करेक्ट याद भी नहीं, लेकिन मैंने पढ़ाया है और राइट आंसर है doctor S Unnikrishnan Nair, doctor S Unnikrishnan Nair, ठीक है ना, अच्छा है वो, ठीक है। डेविल करण जी मैं ध्यान दूंगा। अगला देखिएगा, और आज सुबह का जो करंट अफेयर चला है सौ क्वेश्चन वाला, उसको जरूर दोबारा देखना। आप कहोगे तो मैं उसको दोबारा पढ़वा दूंगा, एक दिन रिकॉर्डेड चलवा दूंगा, लेकिन वो सौ क्वेश्चन लास्ट सिक्स मंथ के बहुत इंपॉर्टेंट हैं। किस मंच ने टेक अ ब्रेक, भैया टेक अ ब्रेक, लोग दिन भर मोबाइल लेके टिंगा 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 करते रहते हैं, मोबाइल के एक ऐप ने बोला टेक अ ब्रेक लाला, इंस्टाग्राम। रात हो गई दो बजे आंख, दो बजे एक बजे, कुछ तो लड़के इतने नालायक ससुरे, आंख थक जाती है लेकिन उसके बावजूद लगे रहेंगे, अरे कुछ तो, कुछ तो हो जाए भैया, कुछ नहीं होगा सिलेक्शन ले लो, समझ रहे हो तुम लोग ना, सिलेक्शन ले लो। नहीं भाई एंजल प्रिया एंजल प्रिया करते रहोगे, एंजल प्रिया के नाम से पता चला कि बगल के पड़ोसी का लड़का अपना आईडी बनाए बैठा है। ऐसा दिल टूटेगा एंजल प्रिया में ना कि फिर तुम समझ लेना, फिर हमसे मत कहना गुरुजी मेरा दिल टूट गया अब मैं यूपीएससी निकालूंगा और कॉलर ट्यून लगा लोगे, अब मेरा इंतकाम देखोगे। एंजल प्रिया के चक्कर में लगा लेना कॉलर ट्यून, अब मेरा इंतकाम देखोगे। चुपचाप इंस्टाग्राम और फेसबुक कम से कम नब्बे दिन के लिए अनइंस्टॉल कर लो। और तुम्हारी जानकारी के लिए बता दूं, मैंने दो महीने किराए दे करके पांच हजार एक रुपए को लड़के को दे के दो महीना इंस्टाग्राम चलवाया, कुछ नहीं मजा आया भाई। वो कहता था सर आप फेमस हो जाओगे, हम कहते तू रहने दे भाई, नहीं होना फेमस, पढ़ा लू यही बहुत है। बंद करवा दिए इंस्टा पे इंस्टा, फेसबुक चलाता नहीं हूं, जीवन में बड़ा आराम है हमारे, नहीं जैसे कहते और पहले से चरचराहट कम है, जलन कम है, अरे हाँ बहुत जलन कम है, चरचराहट कम है, अब आराम है, समझ रहा हूं ना। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
ये इंस्टाग्राम ने चलाया, ट्विटर ने नहीं, ठीक है ना। ये इंस्टाग्राम की पहल है, ठीक है, इंस्टाग्राम की पहल है। अगला क्वेश्चन देखिए, वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल के गोल्डन हब पोर्टल के अनुसार अपने आधिकारिक स्वर्ण भंडार के मामले में भारत का रैंक क्या है? भैया भारत की लड़की हो या भारत की महिलाएं हो, पुरुष हो, पुरुष तो कम, सोने में बड़ा इंटरेस्ट लेते हैं, गोल्ड में भारत की रैंकिंग टेंथ पे है, ठीक है ना, ओवरऑल टेंथ पे है। अगले पे आते हैं, वित्त मंत्रालय में वित्त सेवा विभाग में सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वित्त मंत्रालय में किसे नियुक्त किया गया है? सर संजय मल्होत्रा जी को नियुक्त किया गया। अगला देखेंगे, भारत में मणिरंग पर्वत कहाँ है? सर हम लोग सतपुड़ा सुने, अल्मोड़ा सुने, कांजी अब वो आपके एवरेस्ट सुने, केटू सुने, कंचनजंगा, गाडविन आस्टिन छत्तीस सुने, मणिरंग सर मणिपुर ऑप्शन दे दो ना, उधर ही हम लोग एडजस्ट कर देंगे, यही होगा ना, मणिपुर देते हैं, मणिपुर को मणिरंग नहीं लल्ला, ये आपके हिमाचल प्रदेश में स्थित है। हिमाचल प्रदेश को आप लोग याद रखना देवभूमि भी कहते हो, देवभूमि भी कहते हो, ठीक है ना, हिमाचल प्रदेश को देवभूमि भी। अभी अभी यहां चुनाव हुआ था दिसंबर में, सुखविंदर सिंह सुक्खू मुख्यमंत्री कांग्रेस के यहां पे हैं। अगला, बोमडिला दर्रा, वैसे बोमडिला दर्रा कहां पे स्थित है? ठीक है ना, बोमडिला दर्रा कहां पे स्थित है बताइएगा, सोच समझ के आंसर करो, बोमडिला दर्रा कहां पे स्थित है? भैया पवन कुमार काहे बोल रहे हो कि सर एक बार मेरा भी नाम ले लीजिए, क्या फिर मतलब क्या है? बोमडिला अरुणाचल प्रदेश, ठीक है ना। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट में से चाइना वाले अक्सर इधर आके खुरपेच किए रहते हैं सब। अगला, मनत इनमें से किस देश की मुद्रा है? मनत इस इनमें से किस देश की? सर मनत मुद्रा है अजरबैजान की, ठीक है, अजरबैजान। अगला देखिएगा, भारत सरकार के वर्तमान विदेश मंत्री कौन है? ये तो अक्सर आपने यूट्यूब पे और अन्य जगहों पे छोटे छोटे शॉर्ट्स के माध्यम से भी देखा होगा कि भारत के विदेश मंत्री सर एस जयशंकर जी, ठीक है ना, भारत के विदेश मंत्री कौन है? एस जयशंकर जी। बिल्कुल रुचिका जोशी जी, उत्तराखंड को भी देवभूमि कहा जाता है, ठीक है ना, उत्तराखंड को भी देवभूमि कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस मंत्रालय में नरेंद्र सिंह तोमर जी हैं? अच्छा एक बात बताओ, क्वेश्चन का फॉर्मेशन, क्वेश्चन का पैटर्न अच्छा लग रहा है कि नहीं? ईमानदारी से बताओ क्वेश्चन का फॉर्मेशन। और हां, आज आपको एक अवसर मिलने वाला है, mts वाला नहीं कि दसवीं पास पे, वो फॉर्म तो है ही है, एक आपके लिए और बड़ा अवसर आने वाला है, वो मैं लेक्चर के लास्ट में आपसे बात करूंगा, ठीक है ना, लेक्चर के लास्ट में। और सर इनके पास कृषि मंत्रालय कहां पे है? ये वाला है, मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, ठीक है ना, कृषि मंत्रालय है नरेंद्र सिंह तोमर जी के पास। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहां पे है? ठीक है ना, अंतर्राष्ट्रीय। भाई मैं आपको एक बात बताता हूं, सुबह आठ बजे मैं आपके लिए करंट अफेयर पढ़ाता हूं डेली, डेली, और शाम सात बजे मैं आपके लिए gs पढ़ाता हूं, वो भी डेली, रोजाना पढ़ाता हूं। अगर आप इन दो क्लास में मेरे साथ हैं, विश्वास करिएगा mts हो, आईबी हो, सीएचएसएल हो, सीजीएल हो, निकाल देंगे। अब इसका आंसर है वियना। वियना ऑस्ट्रिया में पड़ता है आपके परमाणु ऊर्जा एजेंसी। अगला, अच्छा एक बात बताओ, ये जो मैं ट्रांसलेट नहीं कर पाया हूं ऑप्शन को, कोई दिक्कत तो ज्यादा नहीं हो रही है ना लल्ला? क्योंकि मेरे आप लोग जानते हो कि आप लोग को पसंद है कि सर हिंदी में भी कर दो। लल्ला आज आप जान ही रहे हो कि छुट्टी का दिन तो थोड़ा सा मैं धीमा हो गया। इसका राइट आंसर बनेगा सात पांच एक छह दशमलव छह, भारतीय तट रेखा की लंबाई। अगला आइएगा, फरक्का से आगे बहने वाली गंगा नदी की मुख्य धारा, ये ऐसा है नहीं जैसे गंगा जब निकलती है तो भागीरथी के नाम से जानी जाती हैं, फिर उत्तराखंड में देवप्रयाग पे जब वो अलकनंदा नदी से मिलती हैं तो उनको फिर हम गंगा के नाम से जानते हैं। फिर ये गंगा आपके बिहार में पहुंचती हैं, बिहार में ये पटना के पास सोन नदी से मिलती हैं, फिर ये वेस्ट बंगाल में हुगली हो जाती हैं, फिर आगे चल के पद्मा, मेघना, जमुना, ब्रह्मपुत्र वाला जो संगम है वो सब होता है, नाम बदलता रहता है। तो इससे क्या है आपका, क्या इसका आंसर होगा बताइएगा, ठीक है, ठीक है ना, इसका राइट आंसर क्या होगा बताइएगा, क्या सही है? तो सर पद्मा, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, भारत की महान कोकिला लता मंगेशकर का हाल ही में बानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया, ठीक है। गायक को प्रतिष्ठित भारत रत्न पुरस्कार से किस वर्ष सम्मानित किया गया था? तो इसका आंसर आपके सामने लिखा हुआ है 2001 में। मैंने सारे अवार्ड यहां पे लिख दिए हैं। 2001 में इन्हें भारत रत्न मिला था, 1999 में पद्म विभूषण मिला था और 1969 में पद्म भूषण मिला था। लता मंगेशकर जी का सारा अवार्ड यहां पे लिखा हुआ है। उम्मीद है आपसे यही पर्टिकुलर क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है ना। अगले प्रश्न पे आते हैं। जयपुर में अंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम की आधारशिला हाल ही में रखी गई है। इसे दुनिया का तीसरा बड़ा स्टेडियम कहा जा रहा है। स्टेडियम की प्रस्तावित बैठने की क्षमता, सर बैठने के हिसाब से भारत का, विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम भी भारत में है, दूसरे नंबर पे ऑस्ट्रेलिया में है और इसकी है पचहत्तर हजार, ठीक है, पचहत्तर हजार। अगला, मुंबई अहमदाबाद मार्ग के बीच बनने वाला पहला स्टेशन कौन सा होगा? जो नहीं वो आपके ट्रेन चल रही है बुलेट एक्सप्रेस, तो उस बीच में पहला स्टेशन कौन सा होगा? तो वो है आपके सूरत। अगला देखते हैं, हाल ही में जीएल पेरिस भारत की तीन दिवसीय यात्रा पर दिल्ली पहुंचे, वह किस देश के विदेश मंत्री हैं? ऐसा क्वेश्चन अगर आ जाएगा तो लल्ला लोग आप लोग गड़बड़ा जाओगे, देख लेना।
सिर्फ एक बार ऐसा प्रश्न तो आने दो, लिख के दे दे रहा हूं कि गड़बड़ा जाओगे। सर इसका राइट आंसर है श्रीलंका। कौन? अच्छा ये क्यों चर्चाओं में है? श्रीलंका आर्थिक संकट से गुजर रहा है, तो वहां की एक एक गतिविधि इस समय करंट अफेयर में चर्चा में है, तो उसको मैंने क्वेश्चन के रूप में ढाल लिया। आपको लग रहा होगा कि कठिन है, लेकिन श्रीलंका से ज्यादा इस समय आप देखिए इकोनॉमिक क्राइसिस में ज्यादा चर्चा में कौन है। अगला प्रश्न देखेंगे, किस देश ने भारत से 420 ब्रॉड गेज रेलवे वैगन खरीदने के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किया है? ठीक है ना। देखो एक मेरा स्टूडेंट कितना अच्छा है, वो कह रहा है कि सर चाय पी लेते हैं। सूरज प्रकाश भैया आशीर्वाद, आशीर्वाद भैया, ठीक है, आशीर्वाद, सभी लोगों को आशीर्वाद। आंसर करो सर बांग्लादेश, ठीक है ना, बांग्लादेश ससुर के ट्रेन व्रेन। चलो अगला क्वेश्चन, हाल ही में एलआईसी ने अपने उत्पादों के वितरण के लिए किस कंपनी के साथ करार किया है? ठीक है ना, बताओ। तो इसका राइट आंसर है पॉली पॉलिसी बाजार, ठीक है ना, पॉलिसी बाजार। अगला देखिएगा, हाल ही में कौन सा चक्रवात मेडागास्कर के पूर्वी तट से टकराया है? 2022 का पहला चक्रवात कौन सा था? तो तास नाम का। कौन सा चक्रवात टकराया है? अगर इन क्वेश्चन का आपको आंसर नहीं बन रहा है तो इसका एक सीधा सा मतलब है कि आप सुबह आठ बजे की करंट अफेयर को ध्यान से नहीं देख रहे हो या तो क्लास नहीं ले रहे हो, बस इसका इतना सा मतलब है, ठीक है ना। इसका नाम है बात सिरई, ठीक है ना, मेडागास्कर बत सिरई इसका नाम है। अगला, राहुल गांधी जी ने ग्रामीण क्षेत्रों के भूमिहीन मजदूरों के लिए राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन कृषि मजदूर न्याय योजना नामक वित्तीय सहायता योजना कहां से शुरू की है? बताओ। आजकल राहुल गांधी जी अपनी भारत छोड़ो यात्रा की वजह से बहुत ज्यादा चर्चाओं में हैं। बताइएगा इसका क्या राइट आंसर होगा? सर इसका राइट आंसर होगा आपके डी ऑप्शन भोपाल, ठीक है ना, डी ऑप्शन भोपाल से इन्होंने शुरू किया है। अगला क्वेश्चन, बिहार सरकार के अनुरोध पर स्वदेश दर्शन योजना के रामायण पर, पर परिपथ में या सर्किट में किसे शामिल किया गया है? बताइएगा भाई। एक आपसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, सभी लोग एक बार लाइक कर लो, और जो मेरे भाई कम से कम हमारे अढ़ाई से तीन हजार ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी तक लाइक तक नहीं किए हैं, तो एक बार लाइक तो कर दो यार, सभी लोग, सभी लोग एक बार मिलकर के लाइक करिए, ठीक है। और इसका राइट आंसर बनेगा पुन, पुनौरा धाम, ठीक है ना, पुनौरा धाम। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे यहां रहा, हाल ही में किस देश ने गलवान विवाद पर बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक के राजनयिक बहिष्कार की घोषणा की है? बताओ वो कौन सा देश है जो गलवान विवाद अभी भारत और चाइना के सैनिकों के बीच में झड़प हुई थी, उसकी वीडियो वायरल हुई थी। तो करंट अफेयर के क्वेश्चंस उठते कहां से हैं? जो रिसेंट में खूब चर्चा में रहते हैं। तो सर ये कोई और नहीं, अपना देश महान भारत ने किया है, ठीक है ना।
नहीं नहीं लल्ला, मैं एक बात बताऊं, आज मेरा ये बस ऑप्शन इंग्लिश में है, नहीं मैं डेली हिंदी में लाता हूं, मेरा एक एक स्टूडेंट जानता है, ठीक है ना, इसलिए परेशान मत हो, ठीक है ना। अगला, 30 जनवरी 2022 को महात्मा गांधी के शहीद दिवस के अवसर, अच्छा एक बात तुमको और बता दें, ये शहीद दिवस ना हिस्ट्री में कई लोग, कई रानी लक्ष्मीबाई के भी शहीद दिवस, भगत सिंह जी के लिए भी शहीद दिवस, गांधी जी के लिए भी शहीद दिवस, तो ऐसा कतई मत सोचिएगा कि शहीद दिवस कोई एक है, ठीक है ना, शहीद दिवस कोई एक है। और इसका राइट आंसर है आंध्र प्रदेश। स्मृति वनम का उदा, का गांधी मंदिर स्मृति वनम मदिरम का किया गया आंध्र प्रदेश में। अगला, स्पुतुक गस्टव फेस्टिवल भारत के किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में मनाए जाने वाला वार्षिक उत्सव है? आप ये जो जीडी का पेपर बीता है उसमें एक बात आपने नोटिस किया है, खूब सारा मेला और आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन आया है। अब तुम देखना एक बार स्पुतिक गस्टर ये मनाया जाता है लद्दाख में, क्लियर है, ये मनाया जाता है लद्दाख में। अब एक स्टूडेंट कह रहे हैं thanks sir, आज भी आपने क्लास लिया। सच बताऊं आज मेरा मन, सुबह भी मैंने करंट अफेयर पर, आज मेरा इच्छा थी कि आज मैं सो लूं, क्योंकि ना जब पांच सात दस दिन आप लगातार काम कर लो ना तो शरीर कहीं ना कहीं जवाब देता है। फिर मुझे लगा यार एक दिन अपने दोस्त के एक दिन मैरिज में जाना ही है, उस दिन अब मैरिज में जाना है मतलब थकान तो वहां भी होगी, लेकिन उस दिन थोड़ा आराम हो जाएगा, अभी पढ़ाओ चुपचाप। क्योंकि यार ना जब आपका संकल्प आपके विश्वास के साथ जुड़ जाता है तो आप कुछ अच्छा करवा ले जाते हो। मैं आपको भरोसा दिलाने पे लगा हुआ हूं कि इस बार आपका mts निकलेगा, कंफर्म है कि इस बार आप अपने mts क्वेश्चन पढ़ते रहो, आंसर करते रहना, निकलेगा। तो ऐसे स्थिति में, ऐसे स्थिति में मैं कैसे खुद पीछे हट सकता हूं? फरवरी 2022 में भारत की दो नई साइटों को रामसर सूची में जोड़ा गया, सही बात है। दो नई जोड़ी साइटों के नाम बताइए सर, वो दोनों हैं आपके खिजादिया और आपके दूती बखीरा, ठीक है ना, खिजादिया और बखीरा, एक गुजरात का और एक उत्तर प्रदेश का। क्लियर है लल्ला? अगले क्वेश्चन पे पहुंच जाए। आइए सर, आप भी आनंद लीजिए, पढ़िए पढ़ाइए। अरावली जैव विविधता पार्क को भारत का पहला अन्य प्रभावी क्षेत्र संरक्षण, ये देखना तुमसे पूछेगा क्वेश्चन, ये देखना ये क्वेश्चन तुमसे पूछेगा, ठीक है ना। अरावली जैव विविधता पार्क को भारत का पहला अन्य प्रभावी क्षेत्र आधारित संरक्षण OECM site घोषित किया गया है, ठीक है ना। अब जरा बताओ यह किस शहर में स्थित है? सर ये कहीं नहीं, जहां आप खड़े हैं, आप जहां खड़े हैं वहां से सात आठ किलोमीटर की दूरी पे है, मतलब गुरुग्राम में है। मतलब मैं दिल्ली के आसपास क्यों, क्योंकि दिल्ली और गुड़गांव आपस में सटा हुआ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
2021 में कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश बना है? बताइएगा, 2021 में कौन सा देश भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश बना है? तो सर सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार देश यूनाइटेड स्टेट बना है, यूनाइटेड स्टेट। अगला क्वेश्चन, नए साल की शुरुआत को चिन्हित करने के लिए भारत के किस राज्य द्वारा प्रतिवर्ष पारंपरिक तोरंग्या महोत्सव मनाया जाता है? सर तोरंग्या महोत्सव मनाता है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है ना, अरुणाचल प्रदेश मनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, 2022 के शीतकालीन ओलंपिक का आयोजन बीजिंग में हो रहा है। हाँ हो चुका सर, क्लियर है कि होगा। घटना का आधिकारिक नारा क्या है? बीजिंग ओलंपिक का नारा क्या है? देखो मेरी क्लास का यही फायदा है कि आपको gs के जितने 6-7 सब्जेक्ट हैं, इकोनॉमिक्स से लेके पॉलिटी तक, स्टैटिक्स से लेके हिस्ट्री तक, जियोग्राफी से लेके करंट अफेयर तक, सभी मेरी क्लास में कॉम्बिनेशन में मिलेंगे। सर इसका राइट आंसर है together for a shared future, ठीक है ना, together for a shared future. अगले पॉइंट पे आते हैं, आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2023 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? बताओ सर। इस बार तो हम ही लोग लेंगे इसको सर, उस समय हम लोग क्लास भी करने नहीं आएंगे क्योंकि हम लोग तो मैच देख रहे होंगे। ठीक है, देख लेना। संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन अंकटाड का मुख्यालय कहां पे है? ठीक है ना, तो अंकटाड का मुख्यालय भैया जीडी के सभी स्टूडेंट्स, mts के सभी स्टूडेंट्स आपके लिए आशीर्वाद है। ये गेट बंद कर दीजिएगा सर, ठीक है ना, आप सभी के लिए आशीर्वाद है भैया। सीजीएल, सीएचएसएल, कोई कोई एक लोग कह रहे हैं सर रोटी खा लो, दोस्त अभी जाऊंगा कुछ ना कुछ खाने को मिल ही जाएगा, सब खा लूंगा कर लूंगा, लेकिन तुम बस एक बार सिलेक्शन ले लो, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, लल्ला इसका आंसर क्या होगा? ठीक है ना। अब देखो एक बात बताएं, कई लोग कई कमेंट कर रहे हैं, मैं अकेले किसका किसका आंसर दे दूंगा, अकेले किसका, इसीलिए किसी एक का आंसर दो तो गड़बड़ा जाता है। आज इंग्लिश का ऑप्शन इसलिए है कि मैं हिंदी वाला करना भूल गया यार, कभी-कभी हो जाता है। रानी कमलापति सर ये मध्य प्रदेश के भोपाल में है, इसका पहले नाम हबीबगंज रेलवे स्टेशन हुआ करता था, अब इसका नाम है आपके रानी कमलापति, ये भोपाल में है, इसको बंसल ग्रुप के द्वारा डेवलप किया जा रहा है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, दिल्ली में केंद्रीय सचिवालय के उत्तर और दक्षिण ब्लॉक के वास्तुकार कौन थे? अभी दिल्ली का सबसे बड़ा जो इंफॉर्मेशन है वो तो ये चल रहा है कि मुगल गार्डन का नाम बदल करके अमृत उद्यान कर दिया गया है, चल रहा है ना? यस, तो इसका राइट आंसर है आपके सर एडवर्ड लुटियंस। अगला क्वेश्चन, भारत में हीरे की खदानें पाई जाती हैं। सर भारत में हीरे की खदानें मध्य प्रदेश में पाई जाती हैं। देखो एक आ गया लिखने के लिए कि रिकॉर्डेड है, अब तुम लोग को पता है ना कि जो आज बोलेगा रिकॉर्डेड है उसको क्या लिखना है, समझ रहे हो ना। एक आ गया बोलने के लिए कि रिकॉर्डेड है, मैं देख लिया उसका कमेंट, बस नालायक, ठीक है। तो आज रिकॉर्डेड वाले भैया को यहीं पे ये क्लास समर्पित कर देते हैं।
तो थैंक यू सो मच. और आज के लिए इतने ही पे रोकते हैं लल्ला, लेकिन जिनको जिनको कुछ आज देखो, आज तारीख हो गई उनतीस, दिन हो गया रविवार, जिनको जिनको एक सिलेक्शन चाहिए दसवीं पास के एग्जाम में, जरा वो रुके। सर एक्चुअली हुआ क्या है लल्ला, आईबी की वैकेंसी आ गई है, आईबी की, ये भी दसवीं पास पे आई है, इसको भी आप लोग फॉर्म भर दो। लड़कियों तुम्हारे लिए पचास रुपए का फॉर्म है एस सी एस टी, और आपके वो जनरल लड़कों आपके लिए पांच सौ का। आईबी की दसवीं पास पे सिक्योरिटी असिस्टेंट की वैकेंसी आई है, भर दो। लेकिन मुद्दा जिसके लिए मैं अपने आप को एकदम समर्पित किए हुए चल रहा हूं कि नहीं यार, जिसके लिए मैं लगा हुआ हूं, वो जानते हो क्या है? वो है आपके, आप, आपको भी अच्छे से पता है कि मैं आपसे बात करना चाह रहा हूं इस सिलेक्शन पे जिसको आप कहते हो mts. mts का लल्ला वैकेंसी जो आया हुआ है उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे, mts के ऊपर। अब आप कहोगे सर mts, यस लल्ला, याद रखना mts की आपकी वैकेंसी जो है वो आई हुई है, ठीक है ना, mts, mts की वैकेंसी आई है। सबसे बड़ी बात बता दूं, आज आपके लिए डबल वैलिडिटी भी है, डबल वैलिडिटी भी है। mts की वैकेंसी के साथ साथ आज मंथ एंड पे डबल वैलिडिटी है। कूपन कोड तो है वाई वन एट टू, ठीक है ना, कूपन कोड है वाई वन एट टू। लेकिन मेरा आज इन सबसे अलग हटके आपसे बात करने की इच्छा है और मेरी बात को सिर्फ दो सेकेंड सुन लीजिए, ठीक है ना, मेरी बात को सिर्फ दो सेकेंड सुन लीजिए, उसके बाद आपको लगेगा कि यस सर आप सही कह रहे हो। सच सच बताओ, अगर आपके सामने रीजनिंग आ जाए, मैथ आ जाए, gs आ जाए और इंग्लिश आ जाए, और इसमें से आपसे कहा जाए कि लल्ला दो ही सब्जेक्ट का पेपर वन पेपर टू, इसको कहा जा रहा है पेपर वन और इसको कहा जा रहा है पेपर टू। पेपर वन में रीजनिंग में 20 क्वेश्चन, मैथ में 20 क्वेश्चन, टोटल मिला के लल्ला 40 क्वेश्चन, और 40 क्वेश्चन में से कोई 12 प्रश्न करना है तुम्हें, कोई 12 प्रश्न, वो भी याद रखना निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है ना, पेपर फर्स्ट में निगेटिव मार्क नहीं है। इसका मतलब समझ रहे हो, रीजनिंग और मैथ में निगेटिव मार्किंग नहीं है। बात आती है, आप कहोगे सर बात आती है अब आपके लिए किसकी, gs की, और लल्ला आपके लिए बात आती है इंग्लिश की। Swati ma'am, Bhrigu sir, Pratibha ma'am, सब इंग्लिश के लिए लगे हैं। और अब बात फंसती है 25 नंबर gs के, 25 नंबर इंग्लिश के, इन दोनों में निगेटिव मार्किंग है। दसवीं स्तर का फॉर्म आया है, तुमने भविष्य में इससे पहले क्या किया क्या नहीं किया कोई मायने नहीं रखता। इस mts के फॉर्म को भरने की लास्ट डेट क्या है सर? mts के फॉर्म को भरने की लास्ट डेट याद रखना, लास्ट डेट है फॉर्म को भरने की लल्ला सत्रह आपके सत्रह फरवरी, ठीक है ना, सत्रह फरवरी लास्ट डेट है। सौ रुपए का फॉर्म है, लेकिन लड़कियों के लिए गर्ल कैंडिडेट, एससी, एसटी, आपके एक्स आर्मी मैन और जो आपके फिजिकली हैंडीकैप्ड होते हैं दोस्त, उनके लिए फॉर्म फ्री है, उनके लिए फॉर्म फ्री है। मतलब कि सर क्या दो ही सब्जेक्ट अच्छे से एकदम रगड़ के पढ़ना होगा और दो सब्जेक्ट की अच्छी जानकारी रखनी होगी? यस, gs और इंग्लिश, ये दो आपको पढ़ना होगा। और मैं लिख करके दे रहा हूं, इस बार gs का बेड़ा मेरे हाथ में है। और आईबी का फॉर्म भरने को क्यों कह रहा हूं, क्योंकि उसमें भी gs 40 नंबर की आ रही है, उसमें भी gs 40 नंबर की आ रही है। दूसरी बात सर, mts का अभी कितना पद आया है? 12,000 पद आया है, 12,000 पद आया है। और यह भी बता दूं, ये 2022 वाली वैकेंसी आई है, 2023 में जून में दोबारा दोबारा mts आ रहा है, दोबारा mts आ रहा है, दोबारा mts आ रहा है। लल्ला सच सच बताओ, आज है 29 जनवरी, तुम और ये वाला 2022 वाला एग्जाम की डेट लगभग अप्रैल, भारत सरकार ने कहा है अप्रैल में एग्जाम है, मतलब 90 दिन और दो सब्जेक्ट gs इंग्लिश। इंग्लिश आपको स्वाति मैम, प्रतिभा मैम सब अच्छे से हैंडल करेंगी। gs में ना सात सात सब्जेक्ट हैं, history, polity, geography, physics, chemistry, bio. मेरी पूरी टीम तैयार है, मैं तैयार हूं। सुबह के 8 बजे, डेली सुबह 8 बजे करंट अफेयर पढ़ो, 7 से 8 नंबर वहीं से लगा दूंगा। दूसरा सबसे ज्यादा gs में पूछे जाने वाला सेक्शन रहेगा स्टैटिक gk, देख लेना 6 से 8 नंबर स्टैटिक gk, बाकी के 10 से 12 में पूरी gs रहेगी, हिस्ट्री, पॉलिटी, जियोग्राफी। मैं आपके लिए कहना चाह रहा हूं लल्ला, रीजनिंग और मैथ में जनरल कैंडिडेट को 12 क्वेश्चन कर देने, दोनों मिला के, चाहे रीजनिंग से 12 कर दो चाहे मैथ से 12 कर दो, ओबीसी वगैरह हो, ईडब्ल्यूएस हो तो 10 क्वेश्चन मात्र करने हैं 40 में। और अगर एससी एसटी कैंडिडेट हो तो रीजनिंग और मैथ में 8 क्वेश्चन मात्र करने हैं। पेपर फर्स्ट क्लियर हो गया किसमें कितने क्वेश्चन करने हैं। लेकिन gs के 25 क्वेश्चन में और आपके किसमें कहा जाता है लला, gs के 25 क्वेश्चन में और इंग्लिश के 25 में आप जितना कर दो उतना कम। gs मैं आपको लिख करके वचनबद्ध होके कहता हूं, तुम मुझे वादा करो कि सर आप बताइए 90 दिन कैसे पढ़ना है। अप्रैल में जब सर दो ही सब्जेक्ट की बात है gs इंग्लिश, इसी बार सरकारी नौकरी लेके रहेंगे।
ये बात तुम याद रखना, ठीक है ना, ये बात तुम याद रखना। 20 में से 8 क्वेश्चन नहीं भैया, 40 में से 8 क्वेश्चन एससी एसटी को करने हैं। 20 में देखो लोग समझ ही नहीं पा रहे हैं। रीजनिंग के 20 क्वेश्चन, मैथ के 20 क्वेश्चन, टोटल क्वेश्चन है 40। 40 में से कोई 12 जनरल के लिए, कोई 12 क्वेश्चन जनरल के लिए, कोई 10 क्वेश्चन ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए, कोई 8 क्वेश्चन एससी और एसटी के लिए, एससी और एसटी के लिए। कोई चाहो तो तुम रीजनिंग में से 12 कर दो, चाहो तो तुम मैथ में से 12 कर दो, दोनों इसके 5-7 कर दो, उसके 5-7 कर दो। ये है पेपर फर्स्ट। और सबसे बड़ी बात, इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है। लो, निगेटिव मार्क नहीं है। हाँ, निगेटिव मार्किंग कहां पे है? gs में है, इंग्लिश में है। 10वीं पास योग्यता है, 17 फरवरी लास्ट डेट है। फॉर्म भर के एक नौकरी क्यों नहीं ले रहे हो? मैं पिछले 8-10 दिन से एक ही बात, एक ही लगन के साथ समझा रहा हूं। मेरा कुछ लाभ नहीं होगा दोस्त, नौकरी लगने के एक साल के अंदर मुझे भूल भी जाओगे कि वो टीचर यहां खड़ा होकर चिल्ला चिल्ला के समझाता था हमें। हमने उसके कहने पे mts ज्वाइन किया, लेकिन कह रहा हूं तुमसे, तुम देख लेना वो दिन भी दूर नहीं जब तुम 90 दिन के बाद अप्रैल में mts दे के एग्जाम हॉल से बाहर निकलोगे और एक बार मुझे thank you बोलोगे, सर thank you यार, आपकी वजह से ये फॉर्म भर दिया था, thank you. मैं बताऊं, आज तुम लोग अड्डा स्टोर पे चले जाना, ऑल कोर्सेज में जाना, ssc में जाना, SSC MTS. लल्ला ये देखो डबल वैलिडिटी है आपके महापैक पे। आज यहां पे क्या है, आज यहां पे आपको मिल रहा है डबल वैलिडिटी, ठीक है ना। आपको क्या मिल रहा है? डबल वैलिडिटी। डबल वैलिडिटी आज है, तो मैं तो आपसे यह कहूंगा इस डबल वैलिडिटी का फायदा उठाओ। डबल वैलिडिटी महीने के आखिरी में आया है डबल वैलिडिटी। ये 3999 का नहीं पड़ेगा तुम्हें, जो मेरा कूपन कोड है वो उपयोग कर लेना Y182। अगर ये कूपन कोड लगा करके तुम आज इस, अभी सोचो कि जून में फिर मान लो किसी गलती की वजह से, मेरी गलती, आपकी गलती, खुदा की, भगवान की, प्रकृति की, अप्राकृतिक, कौन सी गलती होती है कि तुम्हारा 90 दिन बाद इसमें सिलेक्शन बाय the way नहीं होता है। दोस्त भगवान फिर अवसर देगा जून में, एक ही महापैक तुम्हें बार बार सिलेक्शन दिलवाएगा। तो यार अगर तुम्हारे अंदर सचमुच कुछ कर गुजरने की चाहत है, कोई आग सुलग रही है, कुछ पाना है, तो कुछ करना पड़ेगा। इस Y182 code से तुम्हारी जानकारी के लिए बता दूं लल्ला कि ये तुम्हें पड़ेगा कितने में। ये मेरा वचन पत्र है, ये मेरा आजकल कोई कूपन कोड नहीं है, वचन पत्र है Y182।
इस कोड से जैसे ही लोगे मेरे पास जानकारी आ जाएगी कि आशुतोष सर ये स्टूडेंट आपके भरोसे है, आपको इसका पूरा gs कवर करवाना है, पूरा gs 25 में ये 22-23 करके आवे, 25 में 25 gs में नहीं हो पाता है, एक दो क्वेश्चन करंट अफेयर का उठा के 2018-19 का पूछ देगा, हम लोग चित्त हो जाते हैं। तो जो बात प्रैक्टिकली सच है वही बोलो ना, हम क्यों कहें 25 में 25 कर दोगे? नहीं, अगर कोई कहता है करता है तो भाई वो उसकी क्षमता होगी। मेरी क्षमता है कि मैं 100% कोशिश करूंगा, एक दो क्वेश्चन ना हो पाए तो क्षमा करवा देना, ठीक है ना, समझ रहे हो ना। तो आज, आज तारीख कितनी हो गई? आप कहोगे सर आज तारीख हो चुकी है 29 तारीख सर, आज सर 29 तारीख हो गई है दोस्त। 29 फरवरी को, 29 जनवरी, क्षमा करिएगा, 29 जनवरी को आपको मेरे साथ एक वचन लेना है। आप कहोगे क्या सर कि आपको क्या वचन चाहिए? दोस्त आज 29 जनवरी है, आज दोस्त तुम्हारे लिए कूपन कोड Y182, इस कूपन कोड से दोस्त ये महापैक आज लगभग साढ़े आठ सौ रुपए में पड़ जाएगा, ठीक है ना। ये महापैक आज लगभग साढ़े आठ सौ रुपए में पड़ेगा, तीस चालीस रुपए ऊपर नीचे हो सकते हैं, ये बात ध्यान रखना, ये बात ध्यान रखना। लेकिन ये कूपन कोड तुम्हें मैं गारंटी देता हूं, अभी देखना इसी एसएस, अभी इसमें बैच शुरू हो चुका है, हम लोगों ने कल इसमें उद्घाटन क्लास भी लिया शनिवार को, मैंने खुद बाबर, और मैं पढ़ाता कैसा हूं अगर ये देखना हो तो मेरा यूट्यूब पे कल और परसों मैंने अपनी पेड बैच को यूट्यूब पे फ्री कराया है। दोपहर एक बजे मैंने परसों बा, बाबर पढ़ाया था, कल अकबर पढ़ा, हुमायूं पढ़ाया हूं। जा करके मेरा जो बाबर का लेक्चर है वो देख लेना, हुमायूं का जो मैंने तुम्हारे लिए डेमो लेक्चर लिया लाइव लड़कों के साथ वो देख लेना, मेरी क्षमता समझ में आ जाएगी कि मैं तुम्हें अपनी बात समझा पाऊंगा कि नहीं। और इन सब के बाद यदि तुम्हें लगता है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, यदि तुम्हें लगता है कि आशुतोष सर हम ये नब्बे दिन अपने लिए नहीं अपने माता पिता के लिए मेहनत करने के लिए तैयार हैं, माता पिता जी के लिए, तो दोस्त इस कूपन कोड का उपयोग करके जुड़ जाना। मैं वायदे के साथ कहता हूं, कहीं तुम लिख लो सिलेक्शन तुम्हारा इस बार होगा। तुमने आज से पहले क्या किया है यह मायने नहीं रखता, आज क्या निर्णय लोगे। साढ़े आठ सौ रुपया तुम्हें भी पता है आज के जमाने में कोई संपत्ति नहीं है दोस्त, इससे मैं कोई कार नहीं खरीदने जा रहा हूं ना ये मुझे मिलेगा, ये कंपनी को जाएगा, कंपनी इस महापैक का खर्च उठाएगी। और मैं महापैक इसलिए कह रहा हूं लल्ला क्योंकि महापैक वो चीज है कि जब ये वैकेंसी दोबारा आएगी, जब ये वैकेंसी लल्ला दोबारा आएगी जून में ना, ये दोबारा आ रही है, तब भी तुम्हें यही महापैक काम आएगा। और तुम्हारी जानकारी के लिए बता दूं, इस महापैक में तुम्हें मिलेगा क्या क्या, यह भी देख लो। इस महापैक में तुम्हें एक सौ तिरालीस टेस्ट सीरीज मिलेगा, जो तुम रोज एक टेस्ट दो। मैं तो कहूं रोज दो टेस्ट देना अगर सिलेक्शन लेना है तो। क्लास चले ना चले तुमको रोज दो टेस्ट देना है। इक्कीस सौ पंचानवे वीडियो कोर्स मिलेंगे तुम्हें, पांच सौ आवर की तुम्हें क्लासेस, दो सौ से ज्यादा ई बुक। कहीं ऑटो रिक्शा बस ट्रेन में बैठ के जा रहे हो, पढ़ने की सनक है ना, तो ई बुक खोल के पढ़ने लगोगे, ई बुक खोल करके पढ़ने लगोगे। लल्ला मान लो दो ही सब्जेक्ट gs और इंग्लिश इस बार तुम्हारे लिए बेड़ा पार लगा देंगे, और मैं खड़ा हूं तुम्हारे लिए gs के लिए, वचन देता हूं, इतना gs में तुम्हें पढ़ा दूंगा ना, इतना कुछ आसान भाषा में समझा दूंगा ना तुम। हां, लेकिन एक बात याद रखना, ये जितनी कुछ भी चीजें हैं सब डिपेंड करेंगी तुम्हारी मेहनत पे। तुम्हारा मेहनत लल्ला प्लस तुम्हारी ईमानदारी और तुम्हारे द्वारा लिया गया निर्णय, ईमानदारी, ये दो चीजें जब जुड़ेंगी तो सिलेक्शन होगा। वादा करो कि सर हमने क्या किया क्या नहीं किया, आज से वो भूलोगे। अप्रैल तक के लिए सिर्फ अपने लिए और अपने माता पिता, अपने पारिवारिक स्थिति के लिए जियोगे, और ये नब्बे दिन समर्पित कर दो mts के एग्जाम के लिए। और आज जो मैं तुम्हें कूपन कोड दे रहा हूं, उस कूपन कोड के जरिए जुड़ जाओ, ठीक है ना, उस कूपन कोड के जरिए जुड़ जाओ। और कूपन कोड क्या है, वाई वन ए टू। ये कूपन कोड ही क्यों सर? क्योंकि लल्ला इसके द्वारा मेरी जानकारी में तुम आ जाओगे कि यस आशुतोष सर gs का जो व्यक्ति पिछले पांच साल से चार साल से अड्डा के प्लेटफॉर्म पे लगातार सुबह शाम पढ़ाया जा रहा है, मैं उसके साथ जुड़ने जा रहा हूं जी। और यही सब कुछ आईबी के पेपर में आ रहा है, यही वाला तुम्हें आईबी में जो gs में पढ़ाऊंगा ना, आईबी में तुम्हें फायदा पहुंचाएगा। तो तुम आईबी का भी फॉर्म भर दो। दसवीं पास पे आया है, सत्रहवीं, सत्रह फरवरी उसका लास्ट डेट है, और ये तुम्हें पड़ जाएगा लल्ला आठ सौ पचास रुपए में, आठ सौ पचास रुपए में। आज इसकी बारह प्लस बारह डबल वैलिडिटी है। सबसे बड़ी बात याद रखना, अगर आज तुम इस कोड से लोगे तो तुम्हें मिलेगी डबल वैलिडिटी, डबल वैलिडिटी है आज। वादा है ना, आज जुड़ जाओगे ना सभी के सभी लोग। पीडीएफ हिंदी इंग्लिश दोनों में मिलेगी। महापैक लेने के लिए एक बार तरीका देख लो क्या है। ऐसे अपना गूगल ओपन कर लिए या अड्डा का ऐप, उस पे जाके अड्डा 247 टाइप कर देना, ऑल कोर्सेज आएगा। ऑल कोर्सेज, ऑल कोर्सेज में जाकर, अभी ये घूम रहा है, ऑल कोर्सेज में जाना, ssc में जाना, ssc MTS में जाना, ये देखो डबल वैलिडिटी ssc MTS महापैक, इस पे क्लिक कर देना। और यहां पे ये जो व्यू ऑफर दिया है ना, व्यू ऑफर पे क्लिक करना और कूपन कोड लगा देना। तुम क्या कूपन कोड लगा देना यहां पे वाई वन एट टू, ये कूपन कोड यहां पे लगाते ही लल्ला तुम आ जाओगे मेरे जानकारी में, मैक्सिमम छूट मिल जाएगा इसके ऊपर, साढ़े आठ सौ रुपए में लगभग आप मेरे साथ जुड़ जाओगे, ठीक है ना। तो थैंक यू सो मच। बाकी आपके ऊपर है, आपकी क्षमता है, आपका निर्णय है, मेरा काम था समझाना। ये है आपका coupon code Y one eight two. Thank you so much my dear students, thank you so much my dear students, thank you so much.